तमिलनाडु स्थित स्टार्टअप कंपनी ई प्लेन अगले साल कमर्शियल फ्लाइंग टैक्सी को लॉन्च करने की योजना बना रही है। वर्तमान में यह कंपनी अपनी पहली फ्लाइंग टैक्सी के प्रोटोटाइप मॉडल ई दो सौ को तैयार कर रही है, जिसकी बिक्री 2024 से शुरू करने की उम्मीद है। ई दो सौ दो सीटों वाली एक इलेक्ट्रिक फ्लाइंग टैक्सी होगी जो फुल चार्ज पर 200 किलोमीटर तक उड़ाई जा सकती है। यह 200 किलोग्राम तक का भर लेकर उड़ सकती है। डॉट इस उड़ने वाली टैक्सी में चार पंखे प्रोपेलर लगे होंगे, जिनमें से दो उड़ान भरने और लैंड करने में मदद करेंगे, जबकि दो इस प्लेन को आगे बढ़ने के लिए गति देंगे। इस फ्लाइंग टैक्सी को एक इलेक्ट्रिक स्कूटर या कार के जैसे चार्ज किया जा सकेगा। कंपनी इस टैक्सी में नॉर्मल के साथ फास्ट चार्जिंग की सुविधा भी देगी। कंपनी जल्द ही भारत में इस फ्लाइंग टैक्सी के पैसेंजर और कार्गो वेरिएंट को लॉन्च करेगी। जानकारी के अनुसार कंपनी दिसंबर 2022 में ई 200 कार्गो के लिए प्रमाणन पत्र प्राप्त कर लेगी। वहीं सितंबर 2024 में यात्रियों के लिए टैक्सी सर्विस शुरू की जाएगी। कंपनी 2025 तक अमेरिकी सरकार के फेडरल एविएशन डिपार्टमेंट से भी प्रमाण पत्र प्राप्त कर लेगी। डॉट वर्तमान में कंपनी ई 200 को असेंबल कर रही है। डिजाइन पूरा होने के अपने अंतिम चरण में है और उम्मीद है कि ई प्लेन कंपनी जल्द ही निर्माण शुरू कर देगी। आपको बता दें कि एप्लेन कंपनी को आईआईटी मद्रास के प्रोफेसर सत्य चक्रवर्ती और पूर्व छात्र प्रांजल मेहता द्वारा स्थापित किया गया है। डॉट सत्य चक्रवर्ती का कहना है कि वे सबसे कॉम्पैक्ट और हल्की फ्लाइंग इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाना चाहते हैं, जो घर की छत से उड़ान भरने और लैंड करने में सक्षम हो। उन्होंने बताया कि ई दो सौ को इसी सोच को ध्यान में रखकर तैयार किया जा रहा है। डॉट रिपोर्ट के अनुसार एप्लेन कंपनी ने इस साल की शुरुआत में स्पेशल इन्वेस्ट और माइसीलियो के नेतृत्व में अपने प्रोजेक्ट के लिए पाँच मिलियन डॉलर का निवेश प्राप्त किया था। इस स्टार्टअप ने ई छह विकसित किया है, जो एक कॉम्पैक्ट वर्टिकल टेक और लैंडिंग इलेक्ट्रिक एटोल विमान है। यह एक बार में छह किलोग्राम का पेलोड ले जा सकता है। डॉट इसकी सीमा 80 किलोमीटर है और इसे कार्गो परिवहन के लिए सबसे बेहतर विकल्प बताया जा रहा है। एप्लेन कंपनी ई पचास नामक एक प्रोटोटाइप भी विकसित कर रही है।